हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड की वैकेंसी निकाली गई थी 2020 में। ऑनलाइन फॉर्म फिलअप कराए गए थे वेरियस पोस्ट के लिए। मैं आपके सामने लेकर आ चुका हूं सिलेबस। तो आइए देखते हैं क्या सिलेबस रहने वाला है, क्योंकि पेपर होने वाले हैं 24 दिसंबर 2020 को। डेट आ चुकी है, आपके पेपर ऑनलाइन कंडक्ट कराए जाएंगे ऑल ओवर इंडिया में। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। उससे पहले वीडियो पर नए हैं, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हमारे चैनल पर आपको हमेशा latest update, notification, vacancy, paper result आती है, कंटिन्यूसली अपडेट कर रहे हैं। तो बात करें ग्रुप ए में ग्रुप बी और ग्रुप सी की वैकेंसी निकाली गई थी वेरियस पोस्ट के लिए। तो यहाँ बात कर रहे हैं S S A senior secretary assistant का और J S A junior secretary assistant का सिलेबस के बारे में, साथ साथ स्टेनोग्राफर, PA पर्सनल असिस्टेंट और A S O assistant section officer के भी सिलेबस देख लेंगे लास्ट में। तो पहले बात करें एसएसए की वैकेंसी निकाली गई थी 79 पोस्ट के लिए, 27 साल एज रखा गया था। बात की जा रही है JSA के बारे में, 36 पोस्ट की वैकेंसी निकाली गई थी, 27 साल एज रखा गया था। वही देखते हैं ऑफिशियल सिलेबस क्या रहने वाला है, पेपर में क्या क्वेश्चन पूछे जाएंगे, क्या क्या सब्जेक्ट रहने वाला है, कितने क्वेश्चन आने वाले हैं। पेपर देने से पहले एक बार ऑफिशियल सिलेबस चेक करके जाइए, जिससे आपको एक आइडिया मिल जाएगा पेपर में कैसा क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। बात करें सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में, तो यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसीजर दिया हुआ है एसएसए का और JSA का। तो बात कर लेते हैं क्या सिलेक्शन प्रोसीजर रखा गया है सिलेक्शन ले जाने के लिए। तो यहाँ बात की जा रही है 27 साल की एज की वैकेंसी निकाली गई थी, ग्रुप सी की वैकेंसी है और यहाँ पर पॉइंट ए और पॉइंट बी में बात की जा रही है। पॉइंट ए में लिखा है ऑनलाइन एग्जामिनेशन होंगे। पहले पेपर जो होने वाला है प्री आपका होगा, वो ऑनलाइन पेपर होगा। सिलेक्शन ले जाने के लिए जितना ज़्यादा स्कोर करना है आपको इसमें स्कोर करना पड़ेगा, जो आपका पेपर होने वाला है 24 दिसंबर 2020 को, उसके बारे में बात की गई है। जो बच्चे क्वालिफाई कर जाएंगे, जो बच्चे प्री क्वालिफाई कर जाएंगे, उनको यहाँ पर स्किल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा, सीपीटी के लिए बुलाया जाएगा। यहाँ बात की जा रही है थ्री टाइप्स के आपको टेस्ट लिए जाएंगे। सीपीटी में तीन तरह के पेपर लिए जाएंगे। पहले यहाँ बात की गई है वर्ड प्रोसेसिंग टेस्ट 2000 की डेप्रेस का होगा, जो को 15 मिनट में बना ले जाना होगा। बात करें स्प्रेडशीट में आपको बनाना होगा, 15 मिनट में सॉल्व करना होगा। तीसरे में बात की गई है पावर पॉइंट में आपको दिया जाएगा क्वेश्चन, उसको भी 15 मिनट में सॉल्व कर जाना होगा। तो अगर ये सभी कर जाएंगे तो आपका कल्चर का सीपीटी होने वाला है, उसमें आप पास कर जाएंगे। और जो फाइनल सिलेक्शन होगा वो आपका प्री से ही सिलेक्शन होगा, जो 24 दिसंबर को होने वाला है। जितना ज़्यादा स्कोर करेंगे 24 दिसंबर में जो पेपर होने वाला है वही आपका सिलेक्शन ले जाएगा एसएसए में। बात करें JSA में, बात की जा रही है ऑनलाइन पेपर होने वाला है, इसका भी 24 दिसंबर को। और जो बच्चे क्वालिफाई करेंगे इनका टाइपिंग होने वाला है 35 का इंग्लिश में, जो हिंदी में करेंगे उनको 30 का करना होगा। यही बात यहाँ पे की गई है। अब बात करें सिलेबस के बारे में, सिलेबस क्या रहने वाला है। यहाँ पर सिलेबस के बारे में बात किया गया, सभी का सिलेबस सेम ही रखा गया है, चाहे वो एएसओ का भरे हैं, चाहे PA का भरे हैं, स्टेनो का, एसएसए का, JSA का, सभी का सिलेबस यहाँ पर सेम रखा गया है। तीन कैटेगरी बांटी गई है, एक सेक्शन ए वाले की है, सेक्शन बी और सी को एक साथ रखा गया है।
उसमें यहाँ पर अलग से जो बात करें जूनियर ट्रांसलेटर की अलग सिलेबस निकाली गई। तो हम बात करते हैं जो काम की है उसे देख लेते हैं। बात कर लेते हैं एसएससी के लिए, JSA के लिए, PA के लिए, एएसओ के लिए स्टेनोग्राफर का सिलेबस क्या है। तो यहाँ बात की जा रही है रीजनिंग से क्वेश्चन आएंगे पचास क्वेश्चन आएंगे पचास नंबर के, जीके से आएंगे क्वेश्चन पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस नंबर के, बात करें मैथ्स से पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस नंबर के, इंग्लिश से पचास क्वेश्चन पचास नंबर के, कुल मिलाकर एक सौ पचास क्वेश्चन एक सौ पचास नंबर का और एक सौ बीस मिनट मतलब दो घंटे में एक सौ पचास नंबर सॉल्व कर जाना है आपको। एक सौ पचास क्वेश्चन बना दो घंटे में और टोटल मार्क्स आपका एक सौ पचास नंबर का है। एक क्वेश्चन एक नंबर का, एक सौ पचास क्वेश्चन एक सौ पचास नंबर का, दो घंटे में सॉल्व कर जाना है। यहाँ बात की जा रही है नीचे में लिखा हुआ है डार्क में कि पचास परसेंट आपको स्कोर करना ही करने हैं, टोटल नंबर के पचास परसेंट स्कोर करना है तभी आपको मतलब कटअप आप बनेगी। कहने का मतलब ये है क्वालिफाइंग नेचर के लिए पचास परसेंट मतलब पचहत्तर नंबर तो लाने ही लाने हैं, उसके बाद ही आपका कटअप में लिया जाएगा, मतलब कटअप उसके बाद ही बनेगी। मिनिमम स्कोर यहाँ पर रखा गया है। सिलेबस दिखा दिया मैंने, उम्मीद करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। बात कर लें जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर के बारे में और जो लाइब्रेरी असिस्टेंट है उनके बारे में, तो सिलेबस सब कुछ सेम रहने वाला है। यहाँ बात कर ली जाए, अगर बात करें यहाँ पे मैथ्स से क्वेश्चन नहीं है देखने को मिलेंगे आपको, मैथ्स के बदले यहाँ पर आपके सब्जेक्टिव क्वेश्चन आने वाले हैं पचास नंबर के। अगर आप जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर पेपर देने जा रहे हैं, चाहे लाइब्रेरी असिस्टेंट पेपर देने जा रहे हैं, आपका सिलेबस जो है सब्जेक्टिव क्वेश्चन से पचास नंबर का रहेगा। बस यहाँ मैथ्स को हटा दिया गया है और सब्जेक्टिव क्वेश्चन पचास रख दिए गए हैं, पचास नंबर के एक सौ पचास क्वेश्चन एक सौ पचास नंबर में आपको सॉल्व करने हैं। दो घंटा समय है और कम से कम पचास परसेंट लाने ही लाने हैं। अब यही बात की गई है ऑनलाइन पेपर में। तो ये सिलेबस मैंने आपको दिखाने की कोशिश किया। यहाँ पर ग्रुप ए की सिलेबस दिया हुआ है, जो डायरेक्टर की वैकेंसी निकाली गई उनका सिलेबस यहाँ पर है। तो ये इन्फॉर्मेशन आपको देनी थी, उम्मीद करते हैं दोस्तों को शेयर करेंगे।